दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है कि आप अपने कीबोर्ड से अपना माउस चला सकते हो? यानी कि आप कीबोर्ड की हेल्प से वो सब कर सकते हो जो आप माउस से कर सकते हो। यानी कि आपके कुछ कीवर्ड्स हैं जिनको यूज़ करना है आपको और उसको वो पूरा का पूरा माउस की तरह ही काम करेगा। तो ये कैसे करना है, इसके लिए आपको वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना होगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Aksh, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। तो गाइज़, कीबोर्ड से माउस चलाना उतना आसान नहीं होता जितना आप नॉर्मली माउस से आप करते हो। वो बहुत फास्ट काम होता है, ये टाइम टेकिंग भी होता है। लेकिन कुछ सिचुएशन ऐसी होती है जिसमें आपको माउस आपका मान लो काम नहीं कर रहा और या फिर उसका कोई वायर वायर हिल गई है या कुछ भी है, आप ऑफिस में भूल आए हो या फिर ट्रैवल में आपका बस में, फ्लाइट में कहीं पे भी वाइब्रेशन है, वहाँ पे आप माउस यूज़ नहीं कर सकते, लैपटॉप का भी माउस ख़राब हो जाता है, तो उस सिचुएशन में आप कीबोर्ड का यूज़ कर सकते हो। तो ये काफ़ी टाइम टेकिंग है, लेकिन ये अगर आप करोगे तो आपका काम चल जाएगा। और मैं आपको रिकमेंड यही करूँगा कि आप माउस को ही यूज़ करो, वो माउस से ज़्यादा फास्ट काम होता है, लेकिन इमरजेंसी में आपको ये ट्रिक आपको फॉलो करनी है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें आपको जो आपका माउस है उसको एक्टिवेट करना है अपने कीबोर्ड में। तो वो एक्टिवेट कैसे करना है, चलिए देखते हैं Computer स्क्रीन पे। तो आपको सबसे पहले प्रेस करना है अपने लेफ्ट साइड का ऑल्ट और शिफ्ट बटन, और इसके साथ में आपको प्रेस करना है नम लॉक। तो जैसे ही आप प्रेस करते हैं उसके बाद एक बीप की साउंड होगी और यहाँ पर आपका एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर लिखा होगा do you want to turn on mouse keys, तो यहाँ पर आपको करना है येस। और जैसे ही आप येस करेंगे तो नीचे देखेंगे टास्क बार में यहाँ पर एक माउस की का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा और उसको हम डबल क्लिक करके देख लेते हैं कि हमें कौन-कौन से ऑप्शन यहाँ पर हमें मिलते हैं। जब हमने माउस की एक्टिवेट की तो यहाँ पर ये जो ऑप्शन है ये अनेबल हो गया है। इसके नीचे यहाँ पर जो शॉर्टकट है कीबोर्ड का अलग, अगर आप इसे डिसेबल करना चाहते हैं तो यहाँ से टिक हटा दीजिए, क्योंकि हो सकता है कि कोई गेम खेलते समय या फिर कीबोर्ड शॉर्टकट यूज़ करते समय आपकी माउस की अनेबल हो जाए। उसके बाद यहाँ पर आपको मिलती है पॉइंटर स्पीड, जिसमें कि टॉप स्पीड दी गई है और एक्सेलरेशन दिया गया है, और इन दोनों को आप अपनी मर्जी के हिसाब से घटा या बढ़ा सकते हैं। और इसके बाद हमें यहाँ पर ऑप्शन मिलता है hold down control to speed up और शिफ्ट टू स्लो डाउन। इसका मतलब ये है कि आप अपने कीबोर्ड की कंट्रोल और शिफ्ट की से अपने माउस की स्पीड को भी मेंटेन कर सकते हैं। इसके बाद हमें ऑप्शन मिलता है use mouse key when num lock is on और ऑफ। अब यहाँ पर जो ऑप्शन है आपको बड़ा सोच समझ कर चूज़ करना है, क्योंकि माउस की एक्टिवेट तब रहेगी जब नम लॉक ऑन होगा, और अगर आप नम लॉक ऑन होते समय माउस की एक्टिवेट रहेगी तो आपके जो नंबर की के बटन हैं वो काम नहीं करेंगे। तो इसमें से सबसे बढ़िया ऑप्शन ये है कि आप यहाँ पर ऑफ को ही सिलेक्ट करें, क्योंकि अगर आपको नम लॉक ऑफ रहेगा तो आप नंबर बटन पर काम नहीं कर पाएंगे, और अगर ऑन कर देंगे तो माउस की अपने आप डिसेबल हो जाएगी और आप नंबर की का इस्तेमाल कर पाएंगे।
यहाँ से हम इसे ऑफ पर सिलेक्ट कर देते हैं और यहाँ से इसे अप्लाई कर देते हैं। अब क्योंकि माउस की अनेबल हो चुकी है तो हमारे कीबोर्ड का जो नम लॉक पैड है वहाँ से ये काम करेगी। अब आपका यहाँ पर गौर करना है कि हमने वहाँ पर नम लॉक ऑफ करने पर माउस की को एक्टिवेट किया था, तो आपका नम लॉक ऑफ है या नहीं। तो अगर ऑन है तो इसको ऑफ कर दीजिए। अब आप देखिए कि आपके जो बीच के सारे नंबर यानी कि one two three four five six seven eight nine, ये सारे नंबर आपके माउस के कर्सर को मूव कराने के लिए अगर हम एट प्रेस करते हैं तो आपका कर्सर जो है ऊपर की तरफ जाएगा, अगर टू प्रेस करते हैं तो नीचे की तरफ आएगा, अगर फोर प्रेस करते हैं तो आपका कर्सर लेफ्ट में जाएगा और अगर सिक्स करते हैं तो यहाँ पे राइट में जाएगा। अब जो बाकी के कॉर्नर्स हैं उनमें कैसे जाएगा, जब आप नाइन प्रेस करेंगे तो कर्सर ऊपर भी जाएगा और राइट में भी जाएगा, और सेवन प्रेस करेंगे तो कर्सर आपका जो है ऊपर जाएगा और लेफ्ट में जाएगा। इसी तरीके से वन और थ्री भी काम करते हैं, यानी नीचे जाएगा और लेफ्ट में जाएगा, और थ्री प्रेस कर देंगे तो ये नीचे जाएगा और राइट में जाएगा। तो ये जो सारे एंगल्स हैं आप माउस को बड़े आराम से यहाँ पर चला सकते हैं। किसी भी बटन को दबाने की कोई ड्यूरेशन नहीं है, आपको जहाँ माउस ले जाना है आप बड़े आराम से वहाँ पर लेके जा सकते हैं। आप देख रहे हैं कि माउस में दो क्लिक होती हैं, एक लेफ़्ट क्लिक और एक राइट क्लिक। अब लेफ़्ट और राइट क्लिक यहाँ पर कैसे काम करती हैं ये भी समझ लेते हैं। तो आप नीचे देखिए कि आपके माउस के आइकन में जो राइट साइड वाला बटन है वो डार्क है। अब आपके कीबोर्ड के नम पैड के ऊपर तीन बटन दिए होते हैं, पहला ऑब्लिक का, दूसरा स्टार का और तीसरा माइनस का। जब आप ऑब्लिक को प्रेस करते हैं तो ये जो की है वो बदल जाती है और राइट से लेफ्ट में आ जाती है, और अब आप माइनस की को करते हैं तो ये लेफ्ट से राइट में आ जाती है। तो आप इन दोनों कीज़ को यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अब आपका जो फाइव नंबर वाली की है उस बटन को आपको वो काम करेगा आपका बेसिकली क्लिक करने के लिए। तो अगर हमें ये फोल्डर ओपन करना है तो हमें लेफ्ट क्लिक करना होगा, क्योंकि हम डबल क्लिक करने के लिए लेफ्ट की का हमेशा इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर आप माउस की को ले जाइए अपने फोल्डर पर और यहाँ पर देखिए सिलेक्शन आपका होना चाहिए लेफ्ट क्लिक पे, और अब आप फाइव की को दो बार प्रेस कीजिए और आपका फोल्डर ओपन हो जाएगा। तो अगर आपका सिंगल क्लिक करना है तो किसी फोल्डर या आइकन पर तो आपको फाइव प्रेस करना है, तो इससे आप सिलेक्ट भी कर सकते हैं, और अगर अब वो डबल क्लिक करना है तो आपको प्लस बटन को प्रेस करना है। लेकिन ये करना कब है, जब आपके माउस की में जो डार्क एरिया हो वो लेफ्ट बटन पर हो। अब इस बटन को हम चेंज कर लेते हैं। आप देखिए कुछ इस तरीके से अब जो एरिया है वो बदल गया है। अब वो जो बटन है जो प्रेस होगा वो राइट की जगह लेफ्ट में आ गया है। अब जब भी आप फाइव को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर जो मेन्यू है वो ओपन हो जाएगा, जिसे आप रिनेम वगैरह कुछ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आपके आ जाते हैं, बेसिकली राइट क्लिक यहाँ पे काम करता है। तो गाइज आई होप आपको अभी तक समझ में आ गया होगा, क्योंकि ये ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आपका ये इससे आइडिया हो जाता है कि लेफ्ट राइट नीचे ऊपर किससे करना है।
अब जो मैं आपको बताने वाला हूँ ये थोड़ा सा मुश्किल है, इसको थोड़ा सा ध्यान से देखना, क्योंकि आपको मान लो आप किसी भी फोल्डर या इमेज को आप ड्रैग करना चाहते हो तो माउस में तो सिंपल है, उसको होल्ड करना है, ड्रैग कर देना है, लेकिन इसमें कैसे करना है चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक फ़ाइल है जो मुझे ड्रैग करके दूसरे फोल्डर में लेकर जानी है, तो मैं इसे कैसे लेके जाऊँगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर जो माउस की है, क्लिक है, उनको चेंज करूँगा, उनको मैं लेफ़्ट क्लिक पर सिलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद अपने माउस की से इस फाइल पर जाऊँगा और यहाँ पर जो फाइव की है, फाइव बटन है, उसको प्रेस करके इसको सिलेक्ट करूँगा। अब इसके बाद मुझे इसको पकड़ कर लेके जाना है। जैसे आप माउस की लेफ़्ट की को प्रेस करके और उसको ड्रैग करके लेके जाते हो तो आप ज़ीरो बटन को प्रेस करेंगे एक बार तो ये जो फाइल है वो लॉक हो जाएगी। उसके बाद माउस के कर्सर के साथ में अब आप इसे जहाँ भी ले जाना चाहते हैं वहाँ पे आप कीबोर्ड की सहायता से लेके जा सकते हैं, और जिस भी फोल्डर में आप इसे ड्रैग करना चाहते हैं वहाँ ले जाकर आपको सिंपल प्रेस करना है अपने नम लॉक का जो बटन, जो पॉइंट बटन है उसको, तो वो जो एक बार में उसकी फ़ाइल है वो आपके फोल्डर में चली जाएगी। अब फोल्डर को हम फाइव बटन प्रेस करके ओपन करके देख लेते हैं। यहाँ पर वो फाइल आ गई है। तो ये जो सारा काम हमने किया है यहाँ पर ये किया है कीबोर्ड की मदद से, और यहाँ पर हमने इस्तेमाल की है वो नम पैड के बटन्स। तो गाइस देखा आपने कितनी आसानी के साथ आप अपने जो कीबोर्ड है उससे उसको एज ए माउस भी आप यूज़ कर सकते हो। बहुत ही आसान है, आपको सिर्फ ये वाला पोर्शन जो है, साइड वाला पोर्शन, इसको आपको यूज़ करना है अपने माउस के लिए। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है और आपको इससे कुछ नई चीज़ सीखने को मिली। आप अगर इस टाइप की वीडियोस पसंद करते हो या फिर कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप मेरे से चाहते हो किसी भी टॉपिक पे, कैमरा से रिलेटेड, मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, Computer से रिलेटेड, तो आप उसका कोई भी टॉपिक जो आप मुझसे कवर कराना चाहते हो तो वो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। और इस वीडियो से रिलेटेड या कोई भी आपका डाउट है तो वो भी आप यहाँ पे कमेंट बॉक्स में कर सकते हो। और आप मेरे डिस्क्रिप्शन को ज़रूर चेक करो, वहाँ पे जो मेरे चैनल की अच्छी अच्छी वीडियोज़ हैं वो भी मैं वहाँ पे डालता हूँ। और एक और सबसे इंपॉर्टेंट बात, मेरा एक यूट्यूब चैनल और भी है, वो अगर आपने अभी तक विजिट नहीं किया तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वो ट्रैवल से रिलेटेड वीडियोज़ उस पर मैं डालता हूँ। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, आपके लिए अगर थोड़ी सी भी हेल्पफुल है। और अगर आपको कोई क्वेश्चन है, डाउट है इस वीडियो को लेकर, किसी भी वीडियो को लेकर, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और चैनल को Subscribe भी करें, क्योंकि मैं इस चैनल पर इस टाइप की वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ।